गोरखपुर जिले में शुक्रवार को 141 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। अब गोरखपुर में कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर चौदह हो गई है। वहीं बीआरडी मेडिकल कॉलेज में तीन कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत हुई है। अब तक 226 कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत हो चुकी है। तेरह लोगों की रिपोर्ट निगेटिव आ चुकी है। वहीं जिले में अभी भी बारह कोरोना मरीज एक्टिव हैं। इसकी पुष्टि सीएमओ डॉक्टर श्रीकांत तिवारी ने की है। उन्होंने बताया कि संक्रमितों के परिजनों की जांच कराई जाएगी, साथ ही उनके संपर्क में आने वाले लोगों की तलाश शुरू कर दी गई है। आपको बता दें, शहर की बात करें तो चौहत्तर नए मरीज मिले हैं। इनमें शाहपुर थाना क्षेत्र में शुक्रवार को सबसे अधिक 20 मरीज शामिल हैं। इसके अलावा गोरखनाथ में 8, रामगढ़ ताल में 4, कैंट में 11, कोतवाली में 17, गुलरिया में 3, तिवारीपुर में 4, चिलुआताल में 2, राजघाट में 5 मरीज मिले हैं। वहीं ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो 45 नए मरीज मिले हैं। इनमें चरगावा में 14, सहजनवा में 6, खोराबार में 5, बांसगांव में 1, गगहा में 1, बेलघाट में 6, कौड़ीराम में 1, खजनी में 2, भटहट में 6, बड़हलगंज में 2 मरीज मिले हैं। इसके अलावा अलग अलग थाना क्षेत्रों में 22 मरीज और शामिल हैं। इसकी पुष्टि करते हुए सीएमओ डॉक्टर श्रीकांत तिवारी ने बताया कि जिन जगहों पर कोरोना संक्रमित मरीज पाए गए हैं वहां पर सैनिटाइजेशन का कार्य कराया जा रहा है। साथ ही लोगों से विशेष सावधानियों को बरतने की अपील भी की जा रही है। दो गज की दूरी, मास्क है ज़रूरी, सामाजिक दूरी का करें पालन, अपने और अपने परिवार को स्वस्थ और सुरक्षित बनाएं।